हलो गैज मैं खुशिरो आपका स्वागत करती हो दिन्यूस्टॉक चैनल में घर की खुदाई में मिले 800 साल पुराने सोने के सिखे यूवक को बेचना पड़ गया भारी चलिए जानते हैं क्या ही ये पुरा मामला इसके उपर नज़र डालते हैं मेरे साथ लास तक जुड़े रही है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को दबाईए इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए उत्रप्रदेश के कोशाबी जीले से हमारे सामने ये मामला आ रहा है जहां पर एक कोशाबी चोटा सा एक गाओं है वहाँ पर मुकेश पूरी नाम का एक व्यक्ति रहता है उसके घर के एक्चली में रिनोवेशन चल रही थी जिस दुरान ही नीव रखी जानी थी और नीव रखते वक्त खुदाई चली और खुदाई के दुरान बताया जा रहा है कि मुगल जमाने के एक्चली में 800 साल पुराने सिक्के वहाँ पर सोने के सिक्के मिले हैं जो कि कुल 171 बताई जा रहे हैं और उसके बाद जब मुकेश को ये सिक्के मिले तब उसने अपने दोस्त के साथ जाके सर्फा बजार में इसको बेचने के लिए वहाँ पर देखा तब वहाँ पर जब में दूसरे बजार में जादा रेट में एक्चली में बेच सकता है और उसको जादा पैसे मल सकते हैं दिरे दिरे ये जो बात थी वो आख के जैसा फैल गई और उस दुरान ही पुलिस को इसके बारे में पता चल गया और पुलिस ने जब वो ये सिक्के जो है बेचने जा रह जेल भ्हेजप़ा गया है, जो सिक्टी है उसको बरामत कर लिया गया है और निरक्षेन के लिए भीज़ दिया गया है तो अधी वब गस आप लोग को जानकारी काफ़िवा उपडेटेड एव्हेजधावल लगी होगी इसे के साथ मैं लेती हुँ अजाज़त बबाई टेक ये नमशकार